लोकसभा चुनाव नजदीक है, इसके साथ ही आईएनडीआईए में जिस तरीके से सीट शेयरिंग को लेके मसला सुलझते हुए नजर नहीं आ रहा है, उसी तरीके से एनडीए में भी सीट शेयरिंग की जो मांग है वो तेज होते हुए नजर आ रही है। जो घटक दल है एनडीए के, उन्होंने डिमांड की है कौन-कौन सी सीटों की BJP से। आज हम आपको बताएंगे Chirag Paswan, उपेंद्र Kushwaha और और कौन-कौन से सीटों की डिमांड कर रहे हैं। आशुतोष सर हमारे साथ जुड़े हैं। सर, क्या कुछ जानकारी है, क्या कुछ चल रहा है एनडीए में?
देखिए, किसी भी गठबंधन की बुनियाद महत्वाकांक्षाएं कितनी है उस पर टिकी होती है। कोई भी घटक दल किसी भी बड़े पार्टनर के साथ किसी भी अलायंस में आता है तो उसकी सबसे ज्यादा चाहत होती है कि वो ज्यादा से ज्यादा सीटों पर लड़े, और यही महत्वाकांक्षा उबाल मार रही है एनडीए में या फिर आईएनडीआई के सहयोगी दलों के बीच में। जितनी भी पार्टियां हैं सब चाहते हैं कि मुझे ज्यादा से ज्यादा सीटें चाहिए। तो एनडीए में भी यही हाल है। हम बिहार के नज़रिए से आज बात करेंगे कि बिहार में जो एनडीए में घटक दल हैं, BJP के जो पार्टनर्स हैं, जैसे उपेंद्र Kushwaha, Chirag Paswan, पशुपति Paras और जीतन राम Manjhi, ये लोग क्या चाहते हैं BJP से, क्या एक्सपेक्टेशंस है इनकी और BJP ने इनके एक्सपेक्टेशंस पर क्या राय दी है, BJP ने किन किन सीटों का प्रस्ताव दिया है कि मैं इससे ज्यादा नहीं दे सकता हूं आप लोगों को, आपको इतने पर ही संतोष करना पड़ेगा। तो जो बार्गेनिंग चल रही है दोनों के बीच में, सहयोगी दलों के बीच में और BJP जो कि बड़े भाई की भूमिका में BJP है, तो उनके बीच में कौन-कौन सी सीटों को लेकर तकरार है या बातचीत चल रही है या बार्गेनिंग चल रही है, वो हम बताने जा रहे हैं। तो सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं जीतन राम Manjhi की ओर से। जीतन राम Manjhi दो सीटें चाह रहे हैं, गया तो चाह ही रहे हैं, इसके अलावा एक और लोकसभा की सीट चाह रहे हैं, उसमें जमुई पर भी उनका दावा है। लेकिन BJP की तरफ से प्रस्ताव आया है या बात चल रही है या पहले से ही बात हुई थी ऐसी कि एक सीट हम आपको गया देने जा रहे हैं और एक पर राज्यसभा में हम आपको भेज देंगे या फिर किसी जगह गवर्नर बना देंगे। ये हो गई बात। अब रही उपेंद्र Kushwaha की बात। उपेंद्र Kushwaha अपने लिए चार सीट मांग रहे हैं। राष्ट्रीय लोक जनता दल उन्होंने अभी फिलहाल हाल फिलहाल में ही बनाया है पिछले साल। इससे पहले भी वो एनडीए के पार्टनर थे 2014 में, तब उन्होंने तीन सीटों पर चुनाव लड़ा था, जहानाबाद, काराकाट और सीतामढ़ी। लेकिन 2019 में जब लोकसभा का चुनाव हुआ तब वो महागठबंधन में चले गए और तब उनको पांच सीटें मिली थी। इसीलिए तीन और पांच नहीं, वो चार सीटें चाह रहे हैं। तो पांच, चार सीट या पांच सीट कौन कौन सी है वो हम बता देते हैं। सीतामढ़ी, काराकाट, जहानाबाद, झंझारपुर या सुपौल।
या झंझारपुर सुपौल में से कोई एक। ये पांच सीट उन्होंने रखी है, जिसमें से चार सीट वो मांग कर रहे हैं और BJP उनको दो सीट से ज्यादा देने के मूड में नहीं है। BJP ने साफ कर दिया है कि हम दो सीट से ज्यादा आपको नहीं दे सकते हैं। एक तो काराकाट है ही, दूसरी सीट कौन होगी इस पर अभी बातचीत चल रही है। क्या वो सीतामढ़ी होगी, जहानाबाद होगी, सुपौल होगा, झंझारपुर होगा, कौन सी सीट होगी, ये बातचीत चल रही है। अब रही बात पशुपति Paras की, तो पशुपति Paras अपने लिए जितने सांसद उनके पास हैं उतने तो चाहते ही हैं। वैसे उनका दावा यह है कि लोजपा जब एकीकृत थी 2019 में या 2014 में, तो जितनी सीटों पर लोजपा ने चुनाव लड़ा था या जितनी सीटें जीती थी, जितने सांसद चुनकर आए थे, उतने उनको चाहिए। चूंकि लोजपा असल वही है, रामविलास पासवान के असल राजनीतिक उत्तराधिकारी वही हैं। तो फिलहाल पांच सांसद हैं। वीणा देवी हालांकि Chirag paswan के मंच पर दिखती हैं, तो उनको छोड़ भी दिया जाए तो चार सांसद हैं, पशुपति Paras, चंदन सिंह, प्रिंस राज समस्तीपुर से और खगड़िया से महबूब अली कैसर। लेकिन BJP ने उनको साफ साफ कह दिया है तीन सीट से ज्यादा वो नहीं दे सकते हैं। तो तीन सीट कौन है? सबसे बड़ा दिलचस्प बात है कि क्या उसमें हाजीपुर है? बिल्कुल नहीं है। BJP ने जिन तीन सीटों का ऑफर दिया है उसमें समस्तीपुर है, नवादा है और एक राज्यसभा की सीट है। तो BJP की जो मंशा है उससे पता चल रहा है कि BJP चाहती है कि पशुपति Paras राज्यसभा जाएं और नवादा में सूरजभान सिंह के भाई चंदन सिंह हैं उनको रिपीट किया जाए और समस्तीपुर में प्रिंस राज जो कि रामचंद्र पासवान स्वर्गीय जो रामविलास पासवान के दिवंगत भाई हैं उनके पुत्र हैं उनको दे दिया जाए। और अब रही बात chirag paswan की, पशुपति Paras इसके लिए तैयार नहीं है फिलहाल। हाँ, अब रही बात chirag paswan की, तो chirag paswan भी जिस तरीके से पशुपति Paras की मांग है वही मांग वो भी दोहरा रहे हैं। उनका ये दावा है, उनका ये कहना है कि रामविलास पासवान जी के पुत्र मैं हूँ, मेरा दावा सबसे ज्यादा है, राजनीतिक उत्तराधिकारी भी मैं हूँ, तो हाजीपुर तो चाहिए ही चाहिए, उससे कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं। उसके अलावा जमुई भी चाहिए और चार और सीटें चाहिए और प्लस एक राज्यसभा की सीट भी चाहिए। यानी कि वो सात सीटों पर दावा कर रहे हैं, छह लोकसभा की, एक राज्यसभा की। सात नहीं तो छह मिल जाए, पांच प्लस एक। लेकिन BJP की तरफ से उनको भी ऑफर है तीन सीट। लेकिन खास बात यह है, दिलचस्प बात यह भी है कि उसमें हाजीपुर भी है। BJP मन बना चुकी है कि हाजीपुर chirag paswan को दिया जाए, ये ऐसी जानकारी सूत्रों के हवाले से मिल रही है। उसके अलावा एक जमुई हो गई, खगड़िया भी है और भी एक दो सीटें हैं जो कि लोजपा की सीटें हैं, चाहे इधर उधर से अदला बदली हो सकती है।
जी।
अब रही बात <clears throat> जो सहयोगी दल हैं, चारों सहयोगी दलों की बात हो गई। अब मुकेश सहनी से भी बातचीत चल रही है। ये जो कोई सोच रहा है कि मुकेश सहनी एनडीए पर, पीएम मोदी पर या BJP पर अटैकिंग मोड में है, तो ये एक स्ट्रेटजी के तहत ऐसा हो रहा है। बीजे कहा यह जा रहा है, सूत्रों के हवाले से ये जानकारी सामने आ रही है कि इन दोनों के बीच में लगातार बातचीत चल रही है। मुकेश सहनी दो से तीन सीटों की डिमांड रख रहे हैं, लेकिन BJP उनको एक सीट देना चाहती है। अब जो खबर आ रही है, लेटेस्ट डेवलपमेंट ये है कि खगड़िया या मुजफ्फरपुर, <clears throat> इन दोनों पर पेच फंसा हुआ है। मुकेश सहनी चाह रहे हैं कि उनको मुजफ्फरपुर सीट दी जाए और BJP चाह रही है कि खगड़िया दे दें, यानी खगड़िया और BJP मुकेश सहनी को देते हैं तो वो सीट ऑलरेडी पशुपति Paras के खाते से कट जाएगी, यानी वो chirag paswan को भी नहीं मिलेगी, पशुपति Paras को तो नहीं मिलने जा रही है। तो ये अंदर खाने बातचीत चल रही है। अब जो बातचीत कर रहे हैं, जो BJP के जो लोग हैं, कौन बातचीत कर रहा है वो भी हम आपको बताते हैं। तो वो है भूपेंद्र यादव, कभी बिहार BJP के प्रभारी हुआ करते थे, बिहार में बहुत, बिहार की राजनीति में उनका दखल होता था। पिछले कुछ दिनों से वो बिहार की राजनीति से दूर हैं, लेकिन फिर भी आला कमान ने उन्हीं को, भूपेंद्र यादव को और लोकल जो लीडर हैं और अमित शाह के नीचे जो काम कर रहे हैं गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय, यही दो लोग इन सब लोगों से बातचीत कर रहा है। हालांकि पशुपति Paras से नित्यानंद राय की बात नहीं हो पाती है तो वहां पर भूपेंद्र यादव ये करते हैं। तो ये सारी चीजें चल रही है, क्लियर हो जाना चाहिए कि BJP ने क्या ऑफर दिया इन लोगों को, इन लोगों ने क्या डिमांड रखी है, कितनी सीटों की और कौन-कौन सी सीटों की।
जी। जी।
सबसे ज्यादा चिंता की बात यह है कि nitish kumar आते हैं तब क्या होगा। इसी को लेकर तीनों नेता लास्ट टाइम chirag paswan के आवास पर बैठे भी थे, उपेंद्र Kushwaha, जीतन राम Manjhi और chirag paswan.
हम्म।
इन लोगों के मन में चिंता है कि कहीं उनके आने से हमारी सीटें तो नहीं कम हो जाएगी।
जी।
chirag paswan के मन में चिंता है कि वो फिर कैसे बोल पाएंगे nitish kumar के खिलाफ, कैसे सामंजस्य बिठा पाएंगे, असहज तो नहीं हो जाएंगे।
जी।
इन तमाम मुद्दों पर बातचीत चली थी।
जी।
और अब BJP भी जिस तरीके से इंडिया अलायंस में सीट बंटवारे की मांग तेज है, सब लोग चाह रहे हैं, खासकर तो छोटे-छोटे दल हैं वो चाह रहे हैं कि हमें सीट ज्यादा से ज्यादा मिले, वैसे ही एनडीए के भी जो घटक दल हैं उनके तरफ से भी BJP पर एक तरीके से प्रेशर बनाया जा रहा है।
जी।
क्लियर कट करना चाहते हैं कि आप हमें बता दीजिए कि कितनी सीटें दे रहे हैं और कौन-कौन सी सीटें दे रहे हैं, ताकि हम चुनाव में अब जाएं, जनता के बीच जाएं, अपने उम्मीदवार तलाशें।
जी। हम्म। जी। जी।
हर चीज में BJP का एक कॉमन ये है और सबसे फोकस्ड ये है कि कोई भी दल कितनी भी सीटें ले, कोई भी सीट ले, लेकिन उसको निकालने का मादा होना चाहिए, उम्मीदवार मजबूत होना चाहिए, जिताऊ होना चाहिए, प्रायोरिटी में है BJP की लिस्ट में कि उसी को उतनी सीटें मिलेगी जो डिजर्व करता है और जो जीता करके प्रधानमंत्री मोदी जी को फिर से रिपीट कर सकता है।
जी। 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 जी।
तो ये सारी चीजें चल रही है। यकीनन दर्शक समझ गए होंगे कि क्या चल रहा है एनडीए में भी। वैसे मोटा मोटी हमने पहले भी बताया था और इस बार भी बता दे रहे हैं कि BJP ज्यादा से ज्यादा सीटों पर चुनाव लड़ना चाहती है। सत्रह सांसद फिलहाल हैं, तीस सीट पर चुनाव लड़ना चाहती है BJP खुद।
जी।
लेकिन वो अगर सहयोगी दल से बातचीत बन जाती है तो, और बात नहीं बनती है तो वो दो तीन सीटें नीचे भी आ सकती है, इससे भी गुरेज नहीं होना चाहिए और ऐसा होता हुआ भी दिख रहा है।
जी।
स्नेहा।
जी। तो देखिए, सीट शेयरिंग का मसला लगातार आज चाहे बात करें हम इंडिया अलायंस की या बात करें एनडीए की, हर जगह सीट शेयरिंग का मसले पे चर्चा हो रही है। अब देखना होगा किन को कितनी सीट मिलती है और घटक दल जिस तरीके से सीट की डिमांड कर रहे हैं, क्या उनकी वो डिमांड पूरी होती है। तमाम जानकारी के लिए बहुत बहुत शुक्रिया सर।